Fab India महंगे भारतीय सांस्कृतिक वस्त्रों का विक्रेता है। इसके बावजूद हिंदुओं और उनके पर्व को टारगेट करने से पहले ये एक बार भी नहीं सोचते। जैसे ही हिंदुओं का त्यौहार आता है, सब शुतुरमुर्ग बन अपना ज्ञान देने लगते हैं, सेकुलरिज्म का रंग चढ़ाने आ जाते हैं। इसी क्रम में वस्त्र विक्रेता Fab India के एक एंटी हिंदू एड के कारण सोशल मीडिया पर बवाल मचा हुआ है। इस एड में Fab India ने हिंदुओं के आने वाले त्यौहार दीपावली के लिए अपने वस्त्रों के नए संग्रह को साझा किया। इस एड में दिक्कत यह थी कि हिंदू त्यौहार का नाम Jashn e riwaz दिया गया है। इसके अलावा इस एड के तस्वीर में मौजूद महिलाएं हिंदू रीति रिवाज के हिसाब से नहीं सजी हैं। किसी भी महिला के माथे पर बिंदी नहीं अथवा सिंदूर नहीं। तस्वीर को देखकर एहसास होगा कि महिलाओं की साज सज्जा हिंदू रिवाजों के तरह है ही नहीं। इस बात से नाराज लोगों ने सोशल मीडिया पर Fab India का बॉयकॉट शुरू कर दिया है। कड़ी आलोचना और ट्विटर पर Boycott fabe india ट्रेंड होने के बाद वस्त्र विक्रेता ने अपने आधिकारिक सोशल मीडिया अकाउंट से दीपावली संग्रहण की एड को हटा दिया है। आपको बता दें कि इससे कुछ ही दिन पहले वस्त्र विक्रेता मान्यवर ने भी एक एड के माध्यम से हिंदुओं में होने वाली शादी के रिवाज कन्यादान को पिछड़ा और दक्यानूसी बताकर कन्या मान करने का विकल्प सुझाया था। क्यों ये सारे ज्ञानी सिर्फ हिंदुओं के पर्व त्योहार रीति रिवाज पर ही ज्ञान देते हैं? क्यों इन्हें दूसरे धर्म के पर्व त्योहार रीति रिवाज दिखाई ही नहीं देते? ऐसे सवालों के साथ पूरा सोशल मीडिया भरा पड़ा है, जिसका एंटी हिंदू वामपंथियों के पास कोई जवाब नहीं। इस एड के खिलाफ बीजेपी के सांसद और युवा नेता तेजस्वी सूर्या ने भी ट्वीट के माध्यम से आवाज उठाई। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा, दीपावली जश्न रियाज नहीं है। पारंपरिक हिंदू परिधानों के बिना मॉडल का चित्रण करने वाले हिंदू त्योहारों के अब्राहिमकरण के इस जानबूझकर किए गए प्रयास के खिलाफ आवाज उठाया जाना चाहिए। Fab India जैसे ब्रांड के ऐसे जानबूझकर किए गए दुस्साहस के लिए आर्थिक लागत का सामना करना पड़ेगा। इस प्रोपेगेंडा के खिलाफ प्रसिद्ध हस्ती शेफाली वैद्य ने भी ट्विटर पर लिखा है, वाह Fab India, दीपावली पर बहुत अच्छा काम। इसे प्रेम और प्रकाश का त्योहार कहें। संग्रह का शीर्षक Jashn e riwaz. मॉडल के माथे से बिंदिया को हटा दे, लेकिन हिंदुओं से अपेक्षा करें कि वो भारतीय संस्कृति को श्रद्धांजलि के नाम पर आपके अत्यधिक बड़े पैमाने पर उत्पादित उत्पादों को खरीद लें। अधिकतर यूजर इस प्रकार की कड़ी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं और Fab India के वस्त्रों की सामूहिक बहिष्कार का आह्वान कर रहे हैं। ऐसी प्रतिक्रिया से डर कर अपने ऐड को हर जगह से हटा लिया गया है। लेकिन क्या इतना काफी है, ये समझने की जरूरत है। जय हिंद, वंदे मातरम।